Hello friends, welcome to the Success Kendra. Friends, आज की इस वीडियो में हम लोग 67th bpsc 2021 के लिए full length practice set number four को डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, इससे पहले ऑलरेडी हम लोगों ने सेट नंबर वन, टू और थ्री को कवर किया हुआ है। अगर आपने इन वीडियोज़ को नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, मैंने सभी वीडियोज़ का लिंक आज की इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी इसी तरह का कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो bpsc से रिगार्डिंग अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। वीडियो को प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, आज के सेशन का पहला क्वेश्चन देखिएगा। पहला क्वेश्चन जो है ये मैथ का क्वेश्चन है। फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर एक से लेकर के दस तक में मैथ के क्वेश्चन है। इनको हम लोग यहाँ पर सॉल्व नहीं करेंगे, इनका मैं आंसर आपको बता दूंगा, आप लोग स्वयं इसको सॉल्व कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, पहला प्रश्न जो है इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उसी प्रकार से देखिएगा दूसरा प्रश्न जो है, ये सभी आसान प्रश्न है, आप इजीली इनको सॉल्व कर सकते हैं। दूसरा question right answer option number C हो जाएगा। अगर आपको वर्ग का अगर क्षेत्रफल का फॉर्मूला पता है और एक त्रिभुज के क्षेत्रफल का फॉर्मूला पता है तो आप आसानी से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। उसी प्रकार से तीसरा क्वेश्चन देख लीजिएगा फ्रेंड्स। तीसरा प्रश्न जो है इसका correct answer option number A हो जाएगा, टू रूट टेन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, क्वेश्चन नंबर फोर जो है इसका correct answer option number A हो जाएगा, चार इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसी प्रकार से पांचवा क्वेश्चन देखिएगा, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ये आपको आता भी होगा। इसको आप क्या करेंगे, मीटर पर सेकंड में बदल दीजिएगा। तो बहत्तर को मीटर पर सेकंड में कैसे बदलेंगे, पाँच बटा अठारह से आप मल्टीप्लाई कर देंगे, अठारह चौका बहत्तर, पाँच चौका बीस मीटर पर सेकंड ये जो हो जाएगा स्पीड बदल जाएगा। तो राइट आंसर इसका कितना हो जाएगा, राइट आंसर इसका भी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उसी प्रकार से छठा प्रश्न देख लीजिएगा फ्रेंड्स। छठा प्रश्न कह रहा है, तो इसका भी अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है, चार अनुपात एक। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, क्वेश्चन नंबर सेवन। यहाँ से आपको क्वेश्चन नंबर सेवन फ्रेंड्स दिख जाएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन जो है इसका करेक्ट आंसर मैं आपको बता देता हूँ। क्वेश्चन नंबर सेवन का correct answer option number B हो जाएगा। उसी प्रकार से देख लीजिएगा क्वेश्चन नंबर एट, इसका करेक्ट आंसर जो है ये ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, six point two five percent. Question number nine देख लीजिएगा, बिल्कुल फॉर्मूला है। क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। फ्रेंड्स, इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, आप निश्चिंत रहिएगा, ठीक है। टेलीग्राम में आपको सर्च करना है success kendra, और जहां सबसे ज़्यादा सब्सक्राइबर हो थर्टीन पॉइंट समथिंग, थर्टीन पॉइंट शायद सिक्स के सब्सक्राइबर हैं, वहां आप लोग जुड़ जाइएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्लियर है फ्रेंड्स। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा।
क्वेश्चन नंबर 11 देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 11 है कि निम्नलिखित में से पवन द्वारा निर्मित स्थलाकृति है। तो देखिए फ्रेंड्स, आपको कोशिश करना है 5 से 7 सेकंड के बीच में अपना आंसर चुन लेने के लिए। उसके बाद जो भी करेक्ट आंसर होगा मैं पूरी डिटेल में आपको बता दूंगा। Right answer option number C हो जाएगा, पवन द्वारा निर्मित स्थलाकृति को यारदांग कहा जाता है। फैकोलिथ जो है फ्रेंड्स ये क्या है? तो देखिए ऊपर उठते हुए जो लावा है उसका कुछ भाग क्षैतिज रूप से पाए जाने वाले कमजोर धरातल अवस्था में चला जाता है, तो अलग अलग आकृतियों का निर्माण होता है। क्लियर है। यदि वह तस्तरी के आकार में जम जाए तो उसको लैपोलिथ कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तस्तरी के आकार में लैपोलिथ कहा जाता है। और वहीं अगर ये अंतर्वेदी आग्नेय चट्टानों की मोड़दार अवस्था में जम जाए तो इसको फैकोलिथ कहा जाता है। तो यानी आप समझ सकते हैं ये जो है लावा से संबंधित है। एस्कर जो है ये हिमानी के पिघलने से इसका निर्माण होता है। और पुलिन जो है ये क्या है? तो पुलिन जो है ये नदी से निर्माण होता है। ऐसी गीली भूमि जो नदी के पानी हटने से ऊपर निकल आता है उसको जो है पुलिन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, question number 12। Question number 12 है कि रिंग ऑफ फायर निम्नलिखित में से किस महासागर में फैला एक विस्तृत क्षेत्र है? तो देखिए फ्रेंड्स, सक्रिय ज्वालामुखी का अधिकांश भाग जो है प्रशांत महासागर के तटीय भाग में पाया जाता है, इसे ही रिंग ऑफ फायर कहा जाता है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा 12 का। ध्यान रखेंगे प्रशांत महासागर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि चंद्रग्रहण की स्थिति में, तो चंद्रग्रहण कब होता है? चंद्रग्रहण पूर्णिमा के दिन होता है। इसमें सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी के आ जाने से चंद्रग्रहण की स्थिति बनती है। तो करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 13 का ये हो जाएगा। ठीक है, सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी के आ जाने से। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि सूर्य ग्रहण की स्थिति कब बनती है, तो जब सूर्य और पृथ्वी के बीच में चंद्रमा आ जाए तब सूर्य ग्रहण की स्थिति बनती है। और सूर्य ग्रहण जो है यह अमावस्या के दिन लगता है। ठीक है, पूर्ण सूर्य ग्रहण अमावस्या के दिन लगता है, ध्यान रखेंगे। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 14 देखिएगा कि निम्नलिखित में से किस ग्रह की परिक्रमा की जो दिशा है यानी कि परिक्रमण दिशा है वो दक्षिणावर्त है, पूरब से पश्चिम है। बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो फ्रेंड्स राइट आंसर जो है इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, शुक्र ग्रह। शुक्र ग्रह के बारे में आपको पता होगा कि शुक्र के पास कोई भी अपना उपग्रह नहीं है। क्लियर है। और फ्रेंड्स इसको जो है पृथ्वी की भगिनी, जुड़वा बहन, भोर का तारा, सांझ का तारा, ये सभी कहा जाता है। यह सबसे गर्म ग्रह है। क्लियर है। और यह पृथ्वी का सबसे निकटतम ग्रह भी है, ध्यान रखेंगे। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 15 देखिएगा कि भारत में पहली बार जाति आधारित जनगणना की गई थी, तो ये की गई थी वर्ष 1931 में। अभी जाति आधारित जनगणना जो है वो चर्चा में है, ध्यान रखेंगे।
उसके बाद देखिएगा कि स्वतंत्र भारत की पहली तेल शोधनशाला कहाँ स्थापित की गई थी। तो फ्रेंड्स देखिए, जहाँ डिस्कशन की ज़रूरत होगी वहाँ मैं स्वयं डिस्कस करूँगा, व्याख्या सहित आपको आंसर बताऊँगा। लेकिन जो चीज़ें आपको पहले से पता है वहाँ समय व्यर्थ करने से क्या फ़ायदा है। तो देखिए, स्वतंत्र भारत की पहली तेल शोधनशाला जो स्थापित की गई थी ये महाराष्ट्र में की गई थी। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा, आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि दिगबोई कहाँ है, ठीक है, ज़रा आप कमेंट करके बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है हमारा। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। देखिए, भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कानपुर में बिल्कुल सही दिया गया है। राष्ट्रीय चावल शोध संस्थान ये कटक में है, उड़ीसा में। भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान ये भागलपुर में नहीं है। भारतीय गन्ना अनुसंधान जो है यह कहाँ पर है, तो ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, ये लखनऊ में है। क्लियर है। अगर आपसे पूछा जाए कि केंद्रीय गन्ना अनुसंधान केंद्र कहाँ है, जब केंद्रीय लगा दिया जाए तो कोयम्बटूर में है। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल में है, तो सुमेलित इसमें से ऑप्शन नंबर सी जो है नहीं है। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सत्रह का। क्लियर है। चलिए उसके बाद क्वेश्चन नंबर अठारह देख लीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर अठारह क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर अठारह कह रहा है कि दुलहस्ती परियोजना संबंधित है। तो सबसे पहले जानिए कि ये दुलहस्ती परियोजना जो है यह जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ जिले में है। किस नदी पर है, तो चेनाब नदी पर है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है। कितना प्रतिशत है आपको पता होगा। राइट आंसर जो है इसका 2.4 परसेंट हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा अरुणाचल प्रदेश से कितने देशों की सीमा संलग्न है। देखिए फ्रेंड्स, अरुणाचल प्रदेश जो है यह किन देशों के साथ सीमा साझा करता है, तो भूटान के साथ करता है और चीन के साथ जो कि तिब्बत का एरिया पड़ता है, और म्यांमार के साथ सीमा साझा करता है। तो टोटल तीन देशों के साथ यह सीमा साझा करता है। वहीं अगर राज्य पूछा जाए तो यह नागालैंड और असम के साथ सीमा साझा करता है। क्लियर है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा फ्रेंड्स कि मिकिर पहाड़ी संबंधित है। मिकिर पहाड़ी जो है यह किससे संबंधित है, तो राइट आंसर बताइए। राइट आंसर इसका असम हो जाएगा। ठीक है, ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, पूछा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। देखिए एक तरफ जो है दर्रे दिए गए हैं और दूसरी तरफ उनसे संबंधित राज्य दिए गए हैं। चांगला दर्रा जो है ये जम्मू कश्मीर में अब नहीं है, ये अब लद्दाख में है। बारालाचा जो है ये हिमाचल प्रदेश में है। थांगला जो है ये सिक्किम में नहीं है, ये भी लद्दाख में है। नीति दर्रा जो है उत्तराखंड में है। तो एक से अधिक इसके करेक्ट आंसर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर ई। उसके बाद देखिएगा फ्रेंड्स कि कुंचिकल जलप्रपात अवस्थित है। तो कुंचिकल जलप्रपात जो है यह कहाँ है, तो ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स कुंचिकल जो है ये वराही नदी पर है। Option number B right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर नंबर कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी मकर रेखा को दो बार काटती है। तो ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, देखिए मकर रेखा को लिम्पोपो नदी जो है दो बार काटती है। क्लियर है। उसके बाद कांगो नदी या फिर इसको जायरे नदी भी कहा जाता है। जायरे नदी जो है यह विषुवत रेखा को दो बार काटती है और कर्क रेखा को भारत की जो माही नदी है वो कर्क रेखा को दो बार काटती है। तो प्रश्न में आपसे पूछा गया है कि मकर रेखा को, तो ये लिम्पोपो नदी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा 25 नंबर। क्वेश्चन नंबर 25 देखिए कि सिंधु घाटी सभ्यता के तहत शवों के अंत्येष्टि संस्कार हेतु तीन विधियों पूर्ण समाधिकरण, आंशिक समाधिकरण एवं दाह संस्कार के प्रमाण निम्नलिखित में से किस स्थान से मिले हैं? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा कालीबंगा। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुरुषनी नदी के तट पर लड़ा गया प्रसिद्ध दशराज युद्ध का विस्तृत वर्णन किस ग्रंथ से प्राप्त होता है? देखिए पुरुषनी नदी का आधुनिक नाम क्या है? तो पहले जो है पुरुषनी नदी इसको कहा जाता था और अब जो है इसको रावी नदी के नाम से जाना जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? 26 का करेक्ट आंसर जो है ये ऋग्वेद हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिएगा 27 नंबर कि प्राचीन धर्म ग्रंथों में निम्नलिखित में से किस शासक का नाम काकवर्ण मिलता है? तो काकवर्ण किसको कहा जाता था? काकवर्ण कहा जाता था, बताइए राइट आंसर पहले क्या हो जाएगा इसका? तो ये कहा जाता था कालाशोक को। Option number C right answer हो जाएगा। क्लियर है, ध्यान रखेंगे। अजात शत्रु को कुणिक कहा जाता था, ठीक है, और महापद्मनंद जो है इसको एकराट के नाम से जाना जाता था, ये भी आप ध्यान रखेंगे। महापद्मनंद नहीं, कलिंग को सर्वप्रथम मगध में मिलाया था, ये भी प्रश्न पूछा जाता है। उसके बाद देखिएगा कि विष्णु के दस अवतारों का उल्लेख मिलता है। विष्णु के दस अवतारों का उल्लेख जो है ये कहाँ मिलता है? तो राइट आंसर जो है इसका क्या हो जाएगा? मत्स्य पुराण में। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स 29 नंबर देख लीजिएगा। 29 नंबर है कि मौर्य काल में गुप्तचर से संबंधित विभाग को क्या कहा जाता था? तो क्या कहा जाता था? ये कहा जाता था महामत्य सर्प, ठीक है, option number A right answer हो जाएगा। उसके बाद तीस नंबर प्रश्न देखिएगा कि निम्नलिखित में से कश्मीर के किस शासक को कश्मीर का नीरो कहा गया है? कश्मीर के किस शासक को कश्मीर का नीरो कहा गया है? तो ये कहा गया है हर्षदेव को। Option number A right answer हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स थर्टी वन नंबर देख लीजिएगा। थर्टी वन नंबर है कि तुगलक वंश में बरीद ए मुबालिक नामक अधिकारी किस विभाग का मुखिया होता था? तो ये जो होता था फ्रेंड्स ये डाक विभाग का, ठीक है, ध्यान रखेंगे डाक विभाग का होता था। Option number B right answer हो जाएगा। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन देखेंगे यहाँ से। देखिए फ्रेंड्स थर्टी टू नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पहली बार प्रति प्रतीकात्मक मुद्रा जो है जारी की गई थी। तो ये मुद्रा जो है प्रतीकात्मक मुद्रा ये किसके द्वारा जारी की गई थी? तो फ्रेंड्स ये जो जारी की गई थी यह की गई थी मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा। Option number C correct answer हो जाएगा। अगर किसी प्रश्न में आपको डाउट है तो आप अपना कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन नंबर लिख करके जरूर बताएंगे। देखिए फ्रेंड्स प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन निम्नलिखित में से किसके शासनकाल में संपन्न हुआ था? तो पहला बौद्ध संगीति जो हुआ था यह अजातशत्रु के समय में हुआ था। कहाँ पर? तो राजगृह में। दूसरा कालाशोक के समय में वैशाली में, तीसरा अशोक के समय में पाटलिपुत्र में और चौथा कनिष्क के समय में कुंडलवन कश्मीर में हुआ था।
उसके बाद थर्टी फोर नंबर देखिएगा। और फ्रेंड्स वीडियो अगर पसंद आ रही है तो प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। सेशन जब हमारा समाप्त होगा तो इसे आप शेयर भी ज़रूर कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स, जो हम लोगों ने छियासठवीं bpsc तक में जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं उन सभी को यानी कि घटना चक्र को हमने सब्जेक्ट वाइज कवर किया हुआ है। हिस्ट्री का अलग, पॉलिटी का अलग, ज्योग्राफी का अलग और साइंस का हमने फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी को अलग अलग वीडियो में कवर किया हुआ है। इकोनॉमिक्स को भी हमने कवर किया हुआ है, बिहार स्पेशल को भी हमने कवर किया हुआ है। इन सभी वीडियोज़ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, घटना चक्र ठीक है नाम से आप एक बार जरूर देख लेंगे। देखिए निम्नलिखित में से कौन सी लिपि दाईं से बाईं की ओर लिखी जाती थी? तो ये लिपि थी Kharosthi. Option number A right answer इसका हो जाएगा। अष्ट दिग्गज संबंधित थे, तो अष्ट दिग्गज पूछा गया है, ठीक है। अष्ट दिग्गज जो है यह किससे संबंधित थे बताइए? अष्ट प्रधान शिवाजी के दरबार में थे और अष्ट दिग्गज कृष्णदेव राय के। Option number B right answer हो जाएगा। तेलुगु साहित्य के आठ जो थे ये महान कवि थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि निम्नलिखित में से किस शासक ने सुलह कुल की नीति अपनाई थी? देखिए फ्रेंड्स, जब अकबर को यह महसूस हुआ कि सभी धर्मों का एक ही उद्देश्य है, तब उसने सर्वधर्म संपन्न का मार्ग पकड़ा और इसी को आगे बढ़ाते हुए पंद्रह सौ बयासी में उसने दीन ए इलाही की स्थापना की। ध्यान रखेंगे राइट आंसर अकबर हो जाएगा। अच्छा ध्यान रखेंगे आगरा को सुलह कुल के उपनाम से जाना जाता है। किस शहर को? आगरा को सुलह कुल के उपनाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है कि चित्रकला की मुगल शैली की शुरुआत करने का श्रेय जाता है, ये किसको जाता है बताइए? तो ये जो श्रेय जाता है ये जाता है हुमायूं को। Option number C right answer इसका हो जाएगा। थर्टी एट नंबर देखिएगा फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रश्न कह रहा है कि गुरुमुखी लिपि के आविष्कारक एक निम्नलिखित में से कौन थे? तो गुरुमुखी लिपि का आविष्कार जो है सिखों के दूसरे गुरु अंगद देव ने किया था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। वहीं आपसे पूछा जाए कि जो सिख हैं उनके धार्मिक ग्रंथ आदि ग्रंथ की रचना किसने की थी? तो इनके जो पांचवें गुरु थे गुरु अर्जुन देव, उन्होंने आदि ग्रंथ की रचना की थी। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखिए, थर्टी नाइन है कि वर्ष सत्रह सौ पचहत्तर में सूरत की संधि हुई थी। बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो देखिए फ्रेंड्स, सूरत की जो संधि हुई थी ये किसके किसके बीच में हुई थी? तो ये रघुनाथ राव और अंग्रेजों के बीच में हुई थी। Option number A right answer हो जाएगा। देखिए रघुनाथ राव और अंग्रेजों के बीच में यह संधि हुई थी और इस संधि के अनुसार अंग्रेजों ने रघुनाथ राव को सैनिक सहायता देने के लिए स्वीकार किया। ये जो रघुनाथ राव था इसी का पुत्र था बाजीराव द्वितीय, जो कि अंतिम पेशवा था और सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार भी था बाजीराव द्वितीय। ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि the sepoy mutiny and revolt of 1857 पुस्तक के लेखक कौन है?
इस पुस्तक को लिखा है आरसी मजुमदार ने। Option number B right answer हो जाएगा। बारदोली सत्याग्रह आंदोलन चलाया गया। देखिए फ्रेंड्स, हम लोग जो है लूसेंट जीके का जो ऑब्जेक्टिव बुक है उसको कवर कर रहे हैं। हम लोगों ने प्राचीन भारत के इतिहास को और मध्यकालीन भारत के इतिहास को समाप्त कर लिया है। आधुनिक भारत में बहुत ही कम टॉपिक अब बचा हुआ है, लगभग हमने आधुनिक भारत के इतिहास को भी कवर कर लिया है। कंप्लीट बुक को हमने कवर कर रहे हैं, तो आप लोग भी जुड़ जाइए, वहाँ से प्रश्न निश्चित रूप से आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे। ये सभी प्रश्न वहाँ ऑलरेडी दिया गया है। देखिए, बारदोली सत्याग्रह आंदोलन चलाया गया था, तो बारदोली सत्याग्रह जो है यह चलाया गया था 1928 में। Option number C right answer हो जाएगा। सरदार पटेल इनसे जुड़े थे, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि यंग बंगाल आंदोलन के प्रवर्तक थे। यंग बंगाल आंदोलन के प्रवर्तक जो थे ये कौन थे बताइए। तो राइट आंसर जो है इसका क्या हो जाएगा, 42 का राइट आंसर हो जाएगा हेनरी लुइस और Vivian Derozio. Option number C सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा फ्रेंड्स कि प्रथम गोलमेज सम्मेलन शुरू हुआ था, तो पहला जो है 1930 में हुआ था, दूसरा 1931 में और तीसरा 1932 में। तो क्रम से याद रखेंगे, option number A right answer 43 का हो जाएगा। ठीक है, चलिए, और तीनों गोलमेज सम्मेलन के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था, तो रैमजे मैकडोनाल्ड था, ये भी पूछा जा सकता है। महात्मा गांधी ने दूसरे गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा 44 नंबर, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार bpsc द्वारा पूछा गया प्रश्न है कि लाल किला मुकदमा के तहत आज़ाद हिंद फौज के बचाव पक्ष में निम्नलिखित में से कौन सा वकील शामिल नहीं था। देखिए फ्रेंड्स, आज़ाद हिंद फौज के जो गिरफ्तार सैनिक थे और जो सैनिक अधिकारी थे उन पर अंग्रेजों द्वारा दिल्ली के लाल किले में नवंबर 1945 में नवंबर 1945 में मुकदमे चलाए गए और इन्हीं मुकदमे के बचाव में, यानी कि इन लोगों के बचाव में भूला भाई देसाई के नेतृत्व में तेज बहादुर सप्रू, कैलाश नाथ काटजू, अरुणा असफ अली और जवाहरलाल नेहरू प्रमुख वकील थे। ठीक है, तो राइट आंसर इसमें से सी राजगोपालाचारी हो जाएगा, ये नहीं थे, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद 45 नंबर देखिएगा फ्रेंड्स, 45 नंबर प्रश्न है, ध्यान से देखिएगा कि किसने घोषणा की थी कि हमने भारत को तलवार के बल पर जीता है और तलवार के बल पर ही इसे अधीन रखेंगे। तो ये जो स्टेटमेंट है ये है लॉर्ड एल्गिन द्वितीय का, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। 46 नंबर देखिएगा कि निम्नलिखित में से किस एक्ट या प्रस्ताव को जवाहरलाल नेहरू ने दासता का अधिकार पक्ष कहा था? तो ये कहा था भारत शासन अधिनियम 1935 को, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा हंटर आयोग का गठन हुआ था, तो हंटर आयोग का गठन जो है यह जालियांवाला बाग हत्याकांड के बाद में किया गया था, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। अच्छा, जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था, डेट सहित आप जरा लिख करके कमेंट करेंगे, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है। तो देखिए 1909 का ये मॉन्टेग्यू चेम्स फोर्ड सुधार अधिनियम नहीं है, यह मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम है, तो सुमेलित नहीं है ऑप्शन नंबर ए। 1905 बंगाल विभाजन सुमेलित है, 1885 भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का उदय, 1942 की क्रिप्स प्रस्ताव, तो ये जो है सुमेलित नहीं है, ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? भारतीय गवर्नर पूछा जा रहा है, तो भारतीय गवर्नर जनरल जो थे ये कौन थे? तो सी राजगोपालाचारी। अगर यहाँ भारतीय ना पूछ करके सिर्फ पूछा जाता कि स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल, तो ये लॉर्ड माउंटबेटन थे। क्वेश्चन नंबर 50 देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 50 कह रहा है कि भारतीय संविधान में राष्ट्रपति की निर्वाचन संबंधी प्रक्रिया का प्रावधान किस देश के संविधान से प्रेरित है? तो ये किस देश के संविधान से प्रेरित है? यह है आयरलैंड के संविधान से। Option number C right answer हो जाएगा आयरलैंड। क्वेश्चन नंबर 51 है कि किस संविधान संशोधन के जरिए भारत में मताधिकार की आयु सीमा 21 वर्ष से घटा करके 18 वर्ष कर दी गई। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो राइट आंसर जो है इसका हो जाएगा इकसठवां संविधान संशोधन। उसके बाद देखिएगा फ्रेंड्स कि राष्ट्रीय आपातकाल का संबंध है, तो राष्ट्रीय आपातकाल आपसे पूछा गया है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो ये है आर्टिकल तीन सौ बावन में। 356 में क्या है? तो राष्ट्रपति शासन है राज्यों में, और 360 क्या है? वित्तीय आपातकाल से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की अध्यक्षता में संविधान सभा की प्रारूप समिति में अन्य कितने सदस्य थे? तो अगर हम डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को मिला ले तो इस समिति में टोटल 7 सदस्य थे, लेकिन अध्यक्ष के अलावा अगर बात करें तो 6 थे। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, चलिए बी राइट आंसर हो जाएगा। इनके अलावा 6 सदस्य थे और इनको अगर मिला दिया जाए तो टोटल 7 सदस्य थे। तो यहाँ पूछा गया कि समिति में अन्य कितने सदस्य थे इनके अलावा, तो 6 सदस्य थे। उसके बाद देखिए भाषाई आधार पर गठित भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो भाषा के आधार पर पहला राज्य जो गठित किया गया था यह आंध्र प्रदेश था। Option number C correct answer हो जाएगा। उसी प्रकार से नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि भारतीय संविधान में नागरिकता संबंधी जो प्रावधान है वो वर्णित है, तो ये कहाँ वर्णित है? तो फ्रेंड्स ये है किसमें? भाग 2 में, आर्टिकल 5 से लेकर के 11 तक में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 56 कि संविधान के मूल ढांचे की संकल्पना अस्तित्व में आई थी, ये कब आई थी? तो ये वर्ष 1973 में आई थी। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा 1973। अगला क्वेश्चन देखिएगा, 57 नंबर प्रश्न का रहा है। 57 नंबर प्रश्न में है कि भारतीय संविधान में जो न्यायिक पुनरावलोकन है वो संबंधित है, तो न्यायिक पुनरावलोकन जो है यह जो है आर्टिकल किसमें है? तो ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यह जो दिया गया है आर्टिकल 13, 32 और 226 में दिया गया। अच्छा, न्यायिक पुनरावलोकन ये कहाँ से लिया गया है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका से। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 58 देखिएगा, देखिए फ्रेंड्स 58 में कहा जा रहा है कि किस संविधान संशोधन द्वारा ग्यारहवां मूल कर्तव्य जोड़ा गया। देखिए ग्यारह मूल कर्तव्य तो ऑलरेडी हैं, लेकिन आपसे पूछा गया कि ग्यारहवां किस संविधान संशोधन की तरह जोड़ा गया। तो ये जो था छियासीवां संविधान संशोधन, जिसमें कि क्या है, चौदह वर्ष से जो कम बच्चे उम्र के बच्चे हैं उनको जो है माता पिता का यह कर्तव्य है कि उनको शिक्षा मुहैया कराया जाए। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ये संविधान संशोधन जो है कब हुआ था? तो 2002 में हुआ था। उसी प्रकार से देखिएगा कि धन विधेयक का निर्धारण कौन करता है, तो कोई भी विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्धारण कौन करता है? तो ये करता है लोकसभा का speaker. Option number A right answer हो जाएगा। उसके बाद साठ नंबर प्रश्न देखिएगा कि दल बदल विरोधी कानून संबंधित है, तो फ्रेंड्स ये जो है दसवीं अनुसूची से संबंधित है, ये इसके बारे में आपको ऑलरेडी पता होगा। चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिएगा कि देश के किसी भी न्यायालय में चल रहे विवाद को अन्यत्र भेजने का अधिकार किसके पास है? तो यह अधिकार जो है सर्वोच्च न्यायालय के पास है, सुप्रीम कोर्ट के पास है। सरकारिया आयोग संबंधित है, सरकारिया आयोग का संबंध किससे है? तो सरकारिया आयोग का जो संबंध है यह जो है यह किससे है बताइए, राइट आंसर बताइए इसका क्या हो जाएगा। तो इसका संबंध है केंद्र और राज्य के बीच पारस्परिक संबंधों से। उसके बाद फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 63 देखेंगे। 63 नंबर क्वेश्चन है कि केंद्रीय चुनाव आयोग का कार्य नहीं है, जिसमें से केंद्रीय चुनाव आयोग का क्या कार्य नहीं है? तो ये पंचायत का चुनाव करवाना, ये जो है राज्य सरकार की जिम्मेवारी होती है। पंचायत का गठन जो है ये आर्टिकल 40 में है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के अंतर्गत आता है। वर्तमान में जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं ये कौन है, इनका नाम आप कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। चलिए, और उनका क्रम भी बताएंगे कि वो किस क्रम के हैं, चौबीसवें, पच्चीसवें, छब्बीसवें, ठीक है, क्रम भी उनका लिख करके आप बताएंगे। उसके बाद देखिए पूछा जा रहा है कि एंजाइम मुख्यतः है, तो एंजाइम जो है एक प्रकार का प्रोटीन है। ऑप्शन नंबर ये जो होगा 64 का करेक्ट आंसर हो जाएगा। 65 नंबर क्वेश्चन देखेंगे। 65 नंबर क्वेश्चन देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बायोलॉजी का क्वेश्चन है कि थ्रोम्बिन का संबंध निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया से है। देखिए फ्रेंड्स थ्रोम्बिन और फाइब्रिनोजन, आपने सुना होगा फाइब्रिनोजन का नाम, तो थ्रोम्बिन और फाइब्रिनोजन मिलकर के फिब्रिन बनाते हैं। क्या बनाते हैं? फिब्रिन बनाते हैं। और ये फिब्रिन और ब्लड कर्पुलस जो है ये मिलकर के रक्त का थक्का जमाते हैं। तो क्लियर हो गया थ्रोम्बिन किससे संबंधित है, तो रक्त जमाव से, ठीक है। यह एक प्रकार का क्या है, प्रोटीन है, ध्यान रखेंगे। अच्छा, कौन सा विटामिन रक्त के थक्का बनाने में सहायक होता है, तो अगर विटामिन पूछा जाए तो विटामिन के हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा फ्रेंड्स कि घाव को भरने के लिए जो सहायक होता है वो कौन सा विटामिन आवश्यक रूप से मदद करता है, तो ये विटामिन सी है, option number C right answer, option number A vitamin C right answer इसका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि दुग्ध निष्कासन हार्मोन ऑक्सीटोसिन, ध्यान रखेंगे ऑक्सीटोसिन का स्रवण करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि उत्तरदायी है, तो ये ग्रंथि कौन सी है फ्रेंड्स, यह ग्रंथि जो है यह पीयूष ग्रंथि है। Option number B right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 68 है हमारा कि ऑस्टियोपोरोसिस रोग संबंधित है।
तो ये संबंधित है हड्डी से। उसके बाद देखिए गोल्डन राइस, देखिए गोल्डन राइस में क्या पाया जाता है? तो गोल्डन राइस में क्या पाया जाता है? देखिए गोल्डन राइस जो है यह सर्वाधिक मात्रा में किस विटामिन के स्रोत है? तो विटामिन ए का। उसी प्रकार से सत्तर नंबर प्रश्न देखिएगा कि बायोचिप में होता है, बायोचिप में क्या होता है? तो देखिए फ्रेंड्स बायोचिप जो होता है यह होता है डीएनए, आरएनए एवं प्रोटीन। तो राइट आंसर जो है इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन सेवेंटी वन नंबर देखिएगा, कह रहा है कि पुरुष में जो होता है लिंग गुणसूत्र पाए जाते हैं, तो पुरुषों में जो लिंग गुणसूत्र पाए जाते हैं ये पाए जाते हैं X Y, option number B right answer हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सेवेंटी टू नंबर। देखिए फ्रेंड्स सेवेंटी टू नंबर का रहा है कि मोतीलाल नेहरू राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ अवस्थित है? तो ये जो संस्थान है ये कहाँ अवस्थित है? तो यह जो है प्रयागराज में है, इलाहाबाद में है। उसके बाद देखिए सर्वप्रथम मानव हृदय का पहला सफल प्रतिस्थापन निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया गया? तो ये किया गया डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड के द्वारा। ये दक्षिण अफ्रीका के जो है ये हैं, ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा ये सर्जन है, पेड़ पौधों में जीवन के होने का पता किसने लगाया था? तो ये पता जो है जगदीश चंद्र बोस ने लगाया था। किसने बनाया? जेसी बोस इसका हो जाएगा। और क्रेस्कोग्राफ का आपने नाम सुना होगा, किस क्रेस्कोग्राफ की खोज भी इन्हीं ने किया था, जो कि पौधों की वृद्धि का दर का मापन करता है। उसके बाद 75 नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि गंध के बोध से साथी को आकर्षित करने का कार्य निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन करता है? इस हार्मोन का नाम आपको बताना है, बताइए हार्मोन कौन सा है? तो ये हार्मोन है फेरोमोन, ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिएगा कि मानव शरीर में पित्त का निर्माण का कार्य करता है, तो पित्त का निर्माण जो है ये कहाँ होता है? यह लीवर में होता है, ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, कहाँ होता है? लीवर में होता है। उसके बाद आप 77 नंबर क्वेश्चन देखिए कि समस्त ब्रह्मांड में सर्वाधिक पाया जाने वाला तत्व क्या कौन सा है? तो ये तत्व जो है कौन सा है सर्वाधिक समस्त ब्रह्मांड में? तो ये हाइड्रोजन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा 78 नंबर, 78 नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसके द्वारा ग्रहों की गति के नियम प्रतिपादित किए गए थे? तो ये किया गया था केपलर के द्वारा, option number B right answer हो जाएगा। 79 नंबर क्वेश्चन अब देख लेंगे। 79 नंबर है कि निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो देखिए फ्रेंड्स इसमें से जो सही सुमेलित नहीं दिया गया है वो है टाइपराइटर। अच्छा, टाइपराइटर की खोज किसने किया था ये आप बताएंगे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि अंतरिक्ष में भेजा गया भारत का प्रथम उपग्रह कौन सा है? तो ये आर्यभट्ट है, option number A right answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, कंप्यूटर विज्ञान में U R L, U R L का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आपको पता है कि यू आर एल का मतलब होता है uniform resource locator, option number B इसका सही आंसर हो जाएगा। थ्री डी अथवा त्रिआयामी चित्र के लिए निम्नलिखित में से किस तकनीक का प्रयोग होता है? तो ये तकनीक जो है, इस तकनीक का नाम क्या है? तो इसका नाम है होलोग्राफी। याद रखेंगे होलोग्राफी। उसके बाद देखिएगा कि लोलक की घड़ियां जो हैं यह किस ऋतु में तीव्र गति से चल सकती हैं? तो लोलक की घड़ी जो है यह जाड़े के दिनों में इसका क्या होता है, लंबाई छोटा हो जाता है, और जब लंबाई छोटा हो जाएगा तो यह जो टाइम पीरियड है इसका क्या हो जाएगा, टाइम पीरियड भी इसका छोटा हो जाएगा, यानी कि कम हो जाएगा। तो टाइम पीरियड कम होने का क्या मतलब है कि जल्दी जल्दी से यह दोलन करने लगेगा, ठीक है। तो तीव्र गति से जाड़े के दिनों में शीत ऋतु हो जाएगा। Option number A right answer इसका हो जाएगा। ध्यान रखेंगे, आपको ये फॉर्मूला भी पता होगा कि root under L upon G होता है, ठीक है। चलिए टी टाइम पीरियड है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर हमारा 84 है कि ग्रीन पार्क स्टेडियम जो है ये किस शहर में है? अच्छा, ग्रीन पार्क स्टेडियम जो है यह कहाँ पर है? तो ये जो है राइट आंसर इसका बताइए कहाँ है? ये कानपुर में है, ठीक है। Option number B right answer हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिएगा 85 नंबर कि राजीव गांधी खेल रत्न की शुरुआत कब हुई थी? तो देखिए यह जो अवार्ड है इसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब इसका नाम बदल करके मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड रख दिया गया है, ठीक है फ्रेंड्स। और पहली बार यह जो अवार्ड दिया गया था यह कब दिया गया था? तो उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में किसको दिया गया था? तो विश्वनाथन आनंद को। आखिरी बार यह अवार्ड कब दिया गया था, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड? तो ये 2020 में आखिरी बार दिया गया था। कितने लोगों को दिया गया था? तो पाँच लोगों को दिया गया था। ये भी नाम आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा 86 नंबर। 86 नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा कि पुलित्जर पुरस्कार जो है निम्नलिखित में से किस क्षेत्र के लिए दिया जाता है? तो पुलित्जर जो है यह पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है। Option number D right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि कल्याण अर्थशास्त्र के लिए अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार अमर्त्य सेन को किस वर्ष प्रदान किया गया था? तो इनको प्रदान जो किया गया था नोबेल पुरस्कार ये दिया गया था उन्नीस सौ अंठानवे में। ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर हो जाएगा, ध्यान रखेंगे उन्नीस सौ अंठानवे में। उसके बाद देखिएगा कि केंद्रीय नमक व समुद्री रसायन अनुसंधान संस्थान निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? तो फ्रेंड्स ये भावनगर गुजरात में है। Option number A right answer हो जाएगा। 89 नंबर देखिएगा कि बंद अर्थव्यवस्था वह अर्थव्यवस्था है जिसमें न तो निर्यात होता है और न ही आयात होता है, पूरी तरह से वो क्या है, बंद है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नब्बे नंबर क्वेश्चन है कि किसी देश में जीवन स्तर प्रतिबिंबित होता है, तो किसी भी देश में जो जीवन स्तर है यह दिखाई पड़ता है वहाँ के प्रति व्यक्ति आय से, ठीक है। Option number B right answer हो जाएगा। 91 नंबर देखिएगा फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है प्रश्न कह रहा है कि वैश्विक वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट किस संस्था के द्वारा तैयार किया जाता है? तो यह जो रिपोर्ट है यह तैयार किया जाता है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के द्वारा। Option number B right answer हो जाएगा, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के द्वारा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा 92 नंबर। 92 नंबर देखिए, कृष्ण क्रांति संबंधित है। तो कृष्ण क्रांति जो है यह पेट्रोलियम उत्पादन से, नेपानगर जो कि कागज उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है। चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिएगा कि द्वितीय पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? तो दूसरी पंचवर्षीय योजना जो थी यह हेराल्ड डोमल मॉडल पर आधारित थी। पहली जो थी ये पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। उसके बाद देखिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पूछा गया है, ठीक है, आरबीआई नहीं, ध्यान रखेंगे। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का राष्ट्रीयकरण जो है यह 1955 में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निर्धनता का दुष्चक्र की अवधारणा संबंधित है, तो ये संबंधित है रैगनर नर्क्से से, ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद देख लीजिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन कहा जा रहा है कि निम्न में से कौन मुद्रास्फीति से सर्वाधिक लाभ पाता है? तो मुद्रास्फीति में जो सर्वाधिक लाभ पाता है वो कौन पाता है? तो ऋणी पाता है। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा फ्रेंड्स 99 नंबर, 99 नंबर प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस जिले की सीमा झारखंड से नहीं लगती है? तो देखिए झारखंड से टोटल 8 जिलों की सीमा लगती है। कौन कौन से? रोहतास, औरंगाबाद, गया, नवादा, जमुई, बांका, भागलपुर और कटिहार। मुंगेर की सीमा नहीं लगती है। बिहार में न्यूनतम शिशु लिंग अनुपात वाला जिला कौन सा है? तो न्यूनतम पूछा गया है, तो न्यूनतम जो है ये वैशाली का है, ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा कि सर्वाधिक अनुसूचित जाति की जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो अनुसूचित जाति पूछा गया है, तो ये हो जाएगा गया। अनुसूचित जनजाति पूछा जाता तो ये पश्चिमी चंपारण हो जाता। बिहार में अनुमंडलों की कुल संख्या कितनी है? तो बिहार में टोटल 101 अनुमंडल हैं। वहीं अगर प्रमंडल पूछा जाता तो 9 प्रमंडल हो जाते, जिला पूछा जाता तो 38 जिला है। उसके बाद देखिए बिहार की राजकीय मछली है, तो बिहार की जो राजकीय मछली है वो क्या है? तो फ्रेंड्स वो मांगुर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य जो है यह किस जिला में स्थित है? तो ये जो अभ्यारण्य है ये किस जिला में स्थित है? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा भागलपुर में। उसके बाद देखिएगा फ्रेंड्स कि बिहार के प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो बिहार के प्रथम राज्यपाल जो थे ये जयराम दास दौलतराम थे। Option number C right answer हो जाएगा, ध्यान रखेंगे, option number C right answer हो जाएगा। बिहार की प्रथम भोजपुरी फिल्म कौन सी है? तो पहली भोजपुरी फिल्म है हे गंगा मैया तो है पियरी चढ़ैबो, option number A right answer हो जाएगा। उसके बाद देखिए नौ पाषाणकालीन स्तर सेनवार किस जिले से संबंधित है? तो सेनवार जो है यह किस जिले से संबंधित है? तो रोहतास हो जाएगा। उसके बाद देखिए वजी महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो वजी की वैशाली थी। Option number C right answer हो जाएगा। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, 16 महाजनपदों की राजधानी को आप एक बार ज़रूर याद कर लेंगे। अगर आपको याद नहीं है तो ट्रिक से हमने उस वीडियो को कवर किया हुआ है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए उसके बाद देखिएगा कि मगध की प्रारंभिक राजधानी कौन थी? तो राजगृह थी। ध्यान रखेंगे, option number C right answer हो जाएगा। गिरिव्रज या फिर राजगृह दोनों ध्यान रखेंगे, option number C correct answer हो जाएगा। उसके बाद देख लीजिएगा कि आधुनिक बिहार में यूरोपीय कंपनियों का जो है, यानी कि यूरोपीय व्यापारियों के आने का क्रम क्या है, आधुनिक बिहार में पूछा जा रहा है। तो राइट आंसर जो है इसका क्या हो जाएगा? पुर्तगाली, फिर डच, फिर फ्रांसीसी, फिर डेनिश आए थे। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए वीर कुंवर सिंह का जन्म स्थान क्या है? तो इनका जन्म जो हुआ था ये जगदीशपुर में हुआ था। Option number B right answer हो जाएगा। बिहार से अठारह सौ सत्तावन का जो क्रांति था उसका नेतृत्व इन्होंने किया था। 112 नंबर देखिएगा फ्रेंड्स, अब पूछा गया है कि इनकी मृत्यु कब हुई थी? तो इनकी मृत्यु जो है कब हुई थी? तो ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, इनकी मृत्यु जो है यह अठारह सौ अंठावन में हुई थी। 113 नंबर क्वेश्चन देख लीजिएगा, पटना कॉलेज की स्थापना कब हुई थी? पटना कॉलेज की स्थापना जो है यह अठारह में हुई थी। उसके बाद देखिए विंध्य समूह के जो चट्टान हैं, देख लीजिए विंध्य समूह के चट्टानों चट्टानें बिहार के किन जिलों में पाई जाती हैं? तो ये किन जिलों में पाई जाती है? तो विंध्य समूह की जो चट्टान है ये रोहतास और कैमूर में पाई जाती हैं। ध्यान रखेंगे, राइट आंसर इसका ए हो जाएगा, रोहतास और कैमूर। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा बिहार में स्थित है? तो बिहार में भिखना टोड़ी थोड़ी है, ये पश्चिमी चंपारण में है। ठीक है, ध्यान रखेंगे कहाँ पे है, पश्चिमी चंपारण में है। यही जो दर्रा है इसी के पास में जो है वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान भी है, जो कि बिहार का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है। बिहार में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? तो फ्रेंड्स बिहार में जो है यह मानसूनी पाई जाती है। उसके बाद 117 नंबर देखिएगा कि कुशेश्वर स्थान झील स्थित है। तो कुशेश्वर स्थान झील जो है यह कहाँ है? तो ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स दरभंगा में है। ठीक है, option number D right answer हो जाएगा। दरभंगा में जो है कुशेश्वर स्थान है। ठीक है, कटिहार में अगर आपसे पूछा जाए तो कटिहार में गोगाबिल है, वैशाली में बरेला झील है, वैशाली में बरेला झील है। ठीक है, कटिहार में गोगाबिल है, गोगाबिल है। सहरसा में सिमरी बख्तियारपुर झील है। सबको आप ध्यान रखेंगे, कांवर झील बेगूसराय में है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि कृषि जलवायु क्षेत्रों के आधार पर बिहार को कुल कितने भागों में विभाजित किया गया है? तो बिहार को टोटल जो है चार भागों में विभाजित किया गया है। Option number A right answer हो जाएगा इसका।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 119 है कि नकटी डैम पक्षी अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो नागी और नकटी दोनों ध्यान रखेंगे। ये कहाँ है फ्रेंड्स? यह जमुई में है। और यहीं पर राज्य का पहला जो पक्षी महोत्सव है कलरव, इसका आयोजन किया गया था इस वर्ष, ठीक है। चलिए उसके बाद 120 नंबर क्वेश्चन देख लीजिएगा। 120 नंबर है कि बिहार में निम्नलिखित में से किस जिले में सोना पाया जाता है? तो ये जमुई हो जाएगा इसका आंसर, ऑप्शन नंबर बी। 121 नंबर है कि बिहार में ग्राम पंचायत के सदस्य सदस्यता हेतु न्यूनतम उम्र सीमा कितनी होनी चाहिए? तो ग्राम पंचायत की सदस्यता हेतु न्यूनतम जो है 21 वर्ष होना चाहिए। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि प्रसिद्ध धार्मिक स्थल पावापुरी किस जिले में है? तो देखिए फ्रेंड्स, पावापुरी जो है यह किस जिले में है? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा नालंदा में, ध्यान रखेंगे। 123 नंबर क्वेश्चन देख लीजिएगा। 123 नंबर प्रश्न है कि बिहार का विश्वविख्यात सोनपुर पशु मेला किस नदी के किनारे लगता है? तो ये कौन से नदी के किनारे लगता है? तो फ्रेंड्स ये लगता है गंडक नदी के किनारे। Option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 124 देखिएगा कि हाल ही में मनीष नरवाल ने टोक्यो पैरालंपिक 2020 में स्वर्ण पदक जीता है, वह किस खेल से संबंधित है? फ्रेंड्स टोक्यो पैरालंपिक जो है यह संपन्न हो चुका है और इस पर हमने अलग से वीडियो कवर किया हुआ है। जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न बन सकेंगे आपके एग्जाम में उन सभी को हमने वहां पर डिस्कस किया हुआ है। लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा, एक बार आप जरूर देख लीजिएगा, यहाँ से निश्चित रूप से प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो देखिए मनोज मनीष नरवाल जो हैं ये कहाँ के हैं? तो मनीष नरवाल जो है ये हरियाणा से संबंधित है, ठीक है। कौन से राज्य से? हरियाणा से। और इन्होंने शूटिंग में जो है गोल्ड मेडल जीता है। उसके बाद देखिएगा टोटल भारत ने इस बार 5 गोल्ड मेडल जीते हैं, ध्यान रखेंगे। हाल ही में टोक्यो में संपन्न पैरा ओलंपिक 2020 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो देखिए भारत ने टोटल 5 गोल्ड, 8 सिल्वर और 6 जो है ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। तो 8 5 13 और 6 19, टोटल भारत ने 19 मेडल जीते हैं इस बार और सबसे अच्छा प्रदर्शन रहा है अब तक भारत का। तो राइट आंसर इनमें से कोई नहीं हो जाएगा क्योंकि 19 मेडल भारत ने जीते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा 126 नंबर। 126 नंबर क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने काली गर्दन वाले सारस और हिम तेंदुआ को अपना राजकीय पक्षी और पशु घोषित किया है? तो हाल ही में लद्दाख ने काली गर्दन वाले जो सारस हैं इनको अपना राजकीय पक्षी और हिम तेंदुआ को राजकीय पशु घोषित किया है। तो राइट आंसर लद्दाख हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। हाल ही में मुफ्त पानी योजना शुरू करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? तो देखिए फ्रेंड्स जब भी पहला पहली जुड़ जाए ये अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये पहला राज्य जो है गोवा बना है, option number C right answer हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। 128 नंबर है कि हाल ही में राज्यसभा के नए महासचिव कौन नियुक्त किए गए हैं? तो अभी मैं नया महासचिव रामचार्यालु को किया गया है। काजिंद सैन्य अभ्यास जो है भारत और किस देश के बीच का संयुक्त सैन्य अभ्यास है? काजिंद, ध्यान रखेंगे, ठीक है फ्रेंड्स।
इंपॉर्टेंट है। तो ये काजिंद जो है यह किसका है? तो यहाँ नाम में ही छिपा हुआ, देखिए कजाकिस्तान और इंडिया का, तो कजाकिस्तान राइट आंसर हो जाएगा। इस वर्ष जो है इसका आयोजन किया जाएगा कजाकिस्तान में और इस वर्ष जो होगा यह कौन सा संस्करण होगा? तो याद रखेंगे यह इसका पांचवा संस्करण होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे 130 नंबर प्रश्न देखिए कि पैरा ओलंपिक खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो पहली भारतीय महिला स्वर्ण पदक जीतने वाली ये बनी है Avani Lekhara. Option number C right answer हो जाएगा, यहाँ लेखरा बना लीजिएगा। और साथ ही साथ एक और प्रश्न ध्यान रखिएगा कि यह पैरा ओलंपिक में दो पदक जीतने वाले भी पहली भारतीय महिला बन गई हैं। अगर सिर्फ पूछा जाए कि पैरा ओलंपिक खेल में पदक जीतने वाली, कोई भी पदक का जिक्र नहीं किया हो, केवल पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पूछा जाए तो ये दीपा मलिक हैं, ध्यान रखेंगे। दूसरी महिला भाविनाबेन पटेल हैं, ठीक है। चलिए, भाविनाबेन पटेल ने इस बार सिल्वर मेडल जीता है और भाविनाबेन पटेल जो है यह टेबल टेनिस से संबंधित है, इनको भी आप ध्यान रखेंगे। देखिए फ्रेंड्स कि बिहार में देश का पहला दो ग्रीन एनर्जी एफिशिएंट टाउन कहाँ बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा राजगीर और बोधगया में। तो राइट आंसर उपयुक्त में से एक से अधिक हो जाएगा। 132 नंबर क्वेश्चन देखिए कि star gazing the players in my life पुस्तक के लेखक कौन है? काफ़ी फेमस और चर्चित बुक है, इसको लिखा किसने है? तो भारतीय क्रिकेट टीम के जो मुख्य कोच हैं रवि शास्त्री, उन्होंने ही लिखा है। तो देखिए ऑप्शन में रवि शास्त्री नहीं है तो ऑप्शन नंबर ई इनमें से कोई नहीं, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 133 नंबर देखिए कि निम्नलिखित में से बिहार की किस उत्पाद को भौगोलिक संकेतक यानी कि जीआई का दर्जा प्रदान नहीं किया गया है, जीआई टैग प्रदान नहीं किया गया है। तो राइट आंसर देखिए इसमें से शाही लीची को दिया गया है, कतरनी चावल को भी दिया गया है, सिलाव खाजा को भी दिया गया है, मगही पान को दिया गया है, मधुबनी पेंटिंग को भी दिया गया है। हाजीपुर के केला को नहीं दिया गया। Option number A right answer इसका हो जाएगा। 134 नंबर है कि हाल ही में इसाक हर्जोग किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो हाल ही में इसाक हर्जोग जो हैं इजराइल के नए राष्ट्रपति बने हैं और वहाँ के नए प्रधानमंत्री नेफ्ताली बेनेट बने हैं, ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए तालिबान के कब्जे वाले अफगानिस्तान में फंसे भारतीयों को निकालने के लिए भारत सरकार द्वारा शुरू किए गए ऑपरेशन का नाम क्या है? तो ऑपरेशन देवी शक्ति है। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 136 देखिएगा कि ब्रिटिश शासन काल में संविधान के विकास में कौन सा कानून ऐतिहासिक नहीं था? तो ऐतिहासिक कानून इसमें से protection of civil right act 1955 नहीं था, बाकी सभी के सभी जो ऐतिहासिक हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा 137 नंबर प्रश्न है कि संविधान संशोधन छियासीवां के द्वारा 14 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को शिक्षा मूल अधिकार में जोड़ा गया है, इससे पूर्व यह संविधान के किस अनुच्छेद में उल्लिखित था? तो अभी मैंने आपको बताया है कि छियासीवां संविधान संशोधन जो कि ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य भी बना था, देखिए इसके द्वारा जो है चौदह साल से जो कम उम्र के बच्चे हैं उनको शिक्षा का जो फंडामेंटल राइट दिया गया है, ये पूछा गया है कि इससे पहले यह संविधान के किस अनुच्छेद में उल्लिखित था, तो ये 45 हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत प्रतिरक्षा अध्यादेश कब जारी किया गया?
तो फ्रेंड्स ये जारी कब किया गया? 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को, ध्यान रखेंगे। उसके बाद एक सौ उनचालीस नंबर क्वेश्चन है हमारा कि भारत सरकार द्वारा गौरवमय ध्यानचंद पुरस्कार किस वर्ष स्थापित की गई थी? तो ध्यानचंद पुरस्कार जो था, मेजर ध्यानचंद पुरस्कार, ये स्थापित कब की गई थी? तो ये 2002 में की गई थी। अब जो है भारत रत्न, माफ़ कीजिएगा, खेल रत्न अवार्ड जो है राजीव गांधी का नाम पर जो होता था, अब उसको मेजर ध्यानचंद के नाम पर दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 140 है कि अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति को संयुक्त राष्ट्रीय आयोग के किस संशोधन के अंतर्गत दो अलग अलग निकायों में बांटा गया? तो अलग अलग निकायों में इनको नवासीवां संविधान संशोधन था, उसके द्वारा बांटा गया था। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 141 देखिए, 141 क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा कि मूल भारतीय संविधान में कितने भाग, कितने अनुच्छेद और कितने अनुसूची थी? तो फ्रेंड्स आपको पता होगा कि 22 भाग, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और मूल संविधान में 8 अनुसूचियां थी। Option number A right answer इसका हो जाएगा। 142 नंबर देखिए कि भारत में राजनीतिक दलों से दल बदल की बुराई को किस संशोधन के अंतर्गत अधिनियमित किया गया? तो ये 10वीं अनुसूची में जोड़ा गया है और ये बावनवां संविधान संशोधन, ध्यान रखेंगे। 143 है कि भारत के संविधान में किस अनुच्छेद में करों को केंद्र द्वारा लगाया तथा एकत्रित किया जाता है, लेकिन केंद्र और राज्यों के बीच वितरित किया जाता है? तो ये कौन सा है? आर्टिकल 270 हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 144। 144 है कि हमारे राष्ट्रीय गीत के संक्षिप्त स्वरूप को त्यौहार के अवसर पर बजाने के लिए किया जाने वाला समय क्या है? तो संक्षिप्त जो है राष्ट्रीय गीत पूछा गया है, ध्यान रखेंगे, राष्ट्रीय गान नहीं पूछा गया, गीत पूछा गया है। तो करेक्ट आंसर इसका कितना हो जाएगा? 20 सेकंड हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि पुलित्जर पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? तो ये अभी हम लोग कवर किया था कि पत्रकारिता के क्षेत्र में, ये रिपीट हो गया है, ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिएगा फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि किस आयोग ने अस्थायी राजकीय परिषद, जो कि अंतर सरकारी परिषद के नाम से जानी जाती है, की स्थापना का समर्थन किया था? तो ये कौन सा है? ये है पुंछी आयोग, ठीक है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा 147 है हमारा क्वेश्चन, कह रहा है कि स्वतंत्रता के अधिकार के भाग के रूप में निम्नलिखित में से कौन सा बिल, कौन सा जो है बिना हथियार के शांतिपूर्ण ढंग से इकट्ठा होने का जो है यह अंतर्गत नहीं आता है। तो देखिए फ्रेंड्स एक ऑप्शन जो है यहाँ पर आपको दिख रहा है, बाकी ऑप्शन भी मैं आपको दिखा देता हूँ। बाकी ऑप्शन यहाँ पर है शांतिपूर्वक इकट्ठा होने, एकत्रित जनता जिनको हथियार नहीं रखना चाहिए, इस अधिकार के अभ्यास पर राज्य कानून बना करके तर्कपूर्ण प्रतिबंध लगा सकता है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए है कि चीन की समाचार एजेंसी का नाम क्या है? तो चीन की जो समाचार एजेंसी है उसका नाम है न्यू चाइना न्यूज एजेंसी। ठीक है, option number C right answer हो जाएगा। एक सौ उनचास नंबर देखिए कि सोन नदी कहाँ से निकलती है? तो सोन नदी जो है यह निकलती है कहाँ से फ्रेंड्स? अमरकंटक से। 150 नंबर प्रश्न देख लीजिएगा और फ्रेंड्स अपना स्कोर आप सभी लोग कमेंट करके बताइएगा। इस प्रश्न का आंसर आप कमेंट करके देंगे और फ्रेंड्स वीडियो को प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। सभी वीडियोज़ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, एक बार आप जरूर देख लेंगे।